नमस्कार बच्चो कक्षा 10 exercise 7.2 इसका प्रेश्ण 10 हम करने जा रहे हैं एक सम्चत्र बुज काक्षेत्रफल ग्याद केजिए जिसके शीर्ष इसी क्रम में 3,0,4,5,-1,4,-2,-1 हैं तो देखे बच्चो मा लेते हैं यह है बिंदू A, B, C और D और इनके शीर्ष हैं 3,0,4,5-1,4 इसी क्रम में लेने हैं पहला, दूसरा, तीसरा और चोथा होगा –2,-1 इस प्रकार से बच्चो इस प्रेशन में करना क्या है मैं आपको समझा देता हूँ पहले फिर हम इस प्रेशन को हल करेंगे देखो हमें निकालना है सम्चत्र बुज का क्षेत्रफल और सम्चत्र बुज के क्षेत्रफल का एक फार्मूला होता है Half into इसके विकर्नों का गुनन एक विकर्न है यह AC और दूसरा विकर्न है यह BD यानि हम AC को और BD को निकालेंगे तो Half into D1 into D2 हम यूज करके इस सम्चत्र बुज का क्षेत्रफल निकाल देंगे अब यह विकर्नों की लंबाई कैसे निकलेगी इसके लिए हम पिछले प्रशनावली साथ पॉइंट एक में यूज किया गया दूरी सूत्र का प्रियोग करेंगे तो देखे सबसे पहले मैं आपको दूरी सूत्र का फार्मूला बता दिता हूँ दूरी सूत्र के अनुसार दूरी बराबर होती है रूट X2 माइनस X1 का होल स्केर प्लस Y2 माइनस Y1 का होल स्केर इसके बराबर ये दूरी का सूत्र है है ना बच्चों मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ ताकि आपको असानी से दिखाई दे सके तो अब इसी हिसाब से हम सबसे पहले दूरी AC निकालते हैं यह बराबर होगा रूट X2 माइनस X1 का होल स्केर इसे X2 मानें इसके X मान तो यह हम X2-1 माइनस X2-X1 X1 है 3 तो Y2 Y2 है 4 minus Y1 है 0 0 का होल स्केर तो देखें root minus minus plus 3 और 1 चार साथ में sign दोनो minus के तो minus 4 का whole square plus 4 minus 0 4 4 का whole square ये आ गया minus 4 का square होता है 16 और 4 का भी square होता है 16 इसका मतलब भी आ गया root 16 प्लस 16 32 ठीक है बच्चो अभी इसको आगे हल करेंगे root 32 होता है बच्चो देखो इसका भाजे गुनन खंदन कर दो 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 इसमें से 1 दो इस root के बाहर आ गया ये 2 भी इस root से बाहर आ गया इस जोडे में से एक दो और एक दो जो है वो root के अंदर अकेला बच गया इसका मतलब AC की जो लंबाई आएगी वो आएगी 2 गुना 2 4 इंटू root 2 ये AC की लंबाई आ गई है बच्चो इसी प्रकार अभी हम निकालेंगे BD की लंबाई तो BD की लंबाई के लिए मैं pen का color change कर लेता हूँ ताकि आपको समझा सके इसी प्रकार दूरी सूतर ही हम लगाएंगे और BD की लंबाई गयाद करेंगे ये है BD फार्मूला है X2 माइनस X1 X2 है माइनस 2 माइनस X1 X1 है 4 इसका होल स्केर प्लस Y2 माइनस Y1 का होल स्केर Y2 है माइनस 1 माइनस Y1 Y1 है 5 इसका होल स्केर तो हम इसे हल करते हैं देखिए रूट माइनस माइनस प्लस 2,4,6 7 में साइन माइनस का माइनस 6 का स्केर प्लस माइनस माइनस प्लस 5 और 1,6 साइन माइनस का क्योंकि दोनों रख में माइनस की हैं यानि माइनस 6 का स्केर इसे हम आगे हल करते हैं माइनस का स्केर प्लस 6 का स्क्वेर 36 माइनस का स्क्वेर प्लस 6 का स्क्वेर 36 तो यह आ गया 36 प्लस 36 रूट 72 आ गया ठीक है बच्चो अब हम रूट 72 के का अभाज ये गुनन खंडन करते हैं ठीक है यह हो जाएगा अब 72 होता है 8 नाए 72 यानि 2 दूनी 4 दूनी 8 नाए के लिए 3 गुना 3 ये इसका भाजे गुनन खंडन हो गया आप इसको अलग से करके भी देख सकते हैं अब इन दो में से एक दो रूट के बाहर आ गया इन दो तीनों में से एक तीन रूट के बाहर आ गया अंदर सिरफ एक ये दो बच गया रूट के अंदर तो ये बन गया 3 गुना 2 6 इन टो रूट 2 ये बीडी की लंबाई आ गया अब बच्चो हमने कहा था सम चत्रभुज का क्षेत्रफल हमें चाहिए सम चत्रभुज का क्षेत्रफल इसका एक सूत्र होता है हाफ इन्टू D1 इन्टू D2 D1 D2 क्या है विकरनों की लंबाई पहला भी करना है A C डूसरा भी करना है B D ठीक है बच्चो तो दिखें अब इसे हल करेंगे हम हाफ इन्टू D1 D1 जयानी A C उसकी लंबाई आई है चार इंटू रूट दो गुणा डी टू की लंबाई आई है 6 इंटू रूट दो ठीक है बच्छो इसके साथ हम लिखेंगे वर्ग 11 यानि जो भी 11 हमें दिए है सैंटिमीटर दिया है तो वर्ग सेंटिमीटर मीटर दिया है तो वर्ग मीटर ठीक है बच्चो ख्षेत्रफल है इसलिए वर्ग में अब हम क्या करेंगे देखिए 2 से ये 4 कट जाएगा 2 दूनी 4 ठीक है बच्चो ध्यान से देखना 2 से 4 कट जाएगा 2 दूनी 4 अब ये है 2 और ये है 6 रूट के बाहर वाली संक्याओं के बात हो रही है ये है दो ये है 6 6 दुनी 12 रूट 2 गुना रूट 2 होता है 2 तो ये 220 से गुना हो जाएगा ये समझे बेटा दो चीके बारा रूट 2 गुना रूट 2 होता है 2 इसके साथ आगया वर्ग इकाई इसका अर्थी है सम्चत्रभुज का खेत्रफल बराबर होगा बारा दुनी 24 वर्ग इकाई के ये हमारे प्रश्न का उत्तर आ गया है 24 वर्ग इकाई ये सम्चत्रभुज का क्षेत्रफल आ गया है तो बच्चों आशा करता हूँ इस वीडियो के माद्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा यदि आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया तो आप इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों के हल देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पर बाकी प्रश्नों के हलों को समझ सकते हैं धन्यवाद